Hello friends, welcome back स्वागत है आपका economy के बहुत important topic जिसका नाम है global minimum tax deal हाल ही में लगबग 136 countries ने एक बहुत important global tax कितना होना चाहिए minimum companies के उपर उसमें एक consensus को arrive किया है सबसे पहले समझें कि topic news में क्यों बना रहा global deal agreed by 136 countries जिसमें जो बड़ी companies हैं, big companies हैं उनको कम से कम 15% basically tax देना ही होगा चाहे वो किसी भी country में operate करती हूँ चाहे वो किसी भी country में उन profits को book करती हूँ या खुद registered हूँ ताकि यह जो companies का game है tax avoidance का कि आप operate तो करो US में, China में, India में, Europe में लेकिन आप company को register कर लो, जैसे Cayman Islands में जैसे island में, जो ऐसी countries हैं, जहां पे tax बहुत कम है या कई जगे tax ना के बराबर है जिनको low tax countries कहा जाता है तो आप इतना ज़्यादा profit earn करते हैं लेकिन क्योंकि आप registered या उस profit को वो कैसे country में करते हैं, जहां पे tax बहुत कम है तो बहुत profit earn करने के बावजूद भी आप ना के बराबर tax pay करते हैं यह criticism रहा है बहुत सारी बड़ी companies का जिसमें आप Apple देख लें, Google देख लें, Amazon देख लें उसके अलावा भी बहुत सारी major multinational system involved है Companies का कहना है कि जब आपने rule बनाये हुएं कि low tax countries हैं तो हमारे पास जब वो option available है तो क्यों हम अपने tax बचाने के लिए वहाँ पर अपने आपको register ना करें या फिर हम अपने profits को वहाँ पर book ना करें तो मुझे लगता है कि यह जो loophole रहा कि हर country अपने country का तो taxation system बना सकती अपना tax rate decide कर सकती है लेकिन दूसरे country पर उसका कोई influence नहीं है और यह जो tax competitiveness है tax प्रतिस फर्दा है कि अगर आपने 30% रखा तो company, दूसरा country कहेगा उस company से कि आप अगर वहाँ invest करेंगे country A में तो आपको 30% tax देना पड़ेगा corporate tax आप हमारे यह invest करिए हमारे यहां सिर्फ आपको 20% ही देना पड़ेगा और इन दौनों को अंटर कट करने के लिए तीसरा C country कहेगा कि आप 20% में मत दीजिए हम तो सिर्फ 10% में ही आपको अपनी company establish करने देंगे तो company options देखेगी मुझे क्या फरक पड़ता है कि मैं A जगह आपने आपको register करूँ B करूँ या C करूँ जब C मैं मुझे सिर्फ 10% ही tax देना है तो क्यों ना मैं C मैं अपने आपको register करूँ हो सकता है आपका जो major business हो वो country A और country B में हो तो country A और country B कहते हैं कि business आप हमारे यहां कर रहे हो हमारे customers से आप profit earn कर रहे हो लेकिन वो सारा profit आप ले जा रहे हो country C जो कि एक छोटा सा island किसी C के बीच में है जहाँ पे शायद छोटी सी population हो क्योंकि वहां का tax laws बहुत simple है या low taxation वो countries है इस issue को plug करते हुए finally अब global tax का 15% कि चाहें आप country A, country B, country C, country D, country E कोई भी country across these 136 countries अगर आप registered होंगे तो कम से कम आपको 15% tax आपको देना ही होगा तोस्तों यह जो agreement हुआ 136 countries का यह basically announce किया Organization for Economic Cooperation and Development जिसको OECD भी कहा जाता है जो OECD ने कहा कि सिर्फ 4 countries जिसमें Kenya, Nigeria, हमारा दोस्त, पाकिस्तान और श्रिलंका इन्हों ने अभी तक इस global tax agreement को sign नहीं किया है लेकिन the good news is कि world के global economy के जो 90% countries है उन्हों ने इस global tax agreement को sign कर लिया है दोस्तों minimum tax और क्यों इसकी अब जरुरत महसूस हुई सभी को जब कोरोना 19 ने हिट किया economic activities बंद हो गई, shutdown हो गई, lockdown हो गई तो government के पास earning के sources कम हो गए लेकिन government ये देखती रही कि हमें तो basically tax मिलना कम हो गया हमें अब पैसा चाहिए ताकि हम pandemic response में invest कर सकें job employment create करने में कर सकें economy को आगे बढ़ाने में invest कर सकें लेकिन हमारे पास taxation बड़े बड़े companies से नहीं आ रहा है हालांकि ऐसा नहीं कि वो companies खुद basically profit नहीं कमा रही है वो majorly profit कमा रही है लेकिन ये tax जो rules है इसमें जो gap है लकूनास है उसका फाइदा उठा के ऐसे countries में उन टेक्स को book करती है जहांपे tax बहुत ही कम है दोस्तों तो जो ये low tax countries है हो सकता है वहाँ की sale कुछ ना हो हो सकता है वहाँ एक रुपे की चीज नहीं बेशते हो लेकिन क्योंकि आपका एक छूटा सा office वहाँ established है आप registered है तो आप क्योंकि registered है आपका सारा profit उस country में book किया जाएगा और जिस country में आप operate करते हैं चाहिए इंडिया हो उस country की government को आप कहेंगे कि हमने सिर्फ आपके आप business किया लेकिए आपके हम registered नहीं है तो आपको tax देने के लिए हम liable नहीं है तो इस case में government कैसा feel करेगी government feel करेगी profit हम से कमाया operate हमारे हाँ करते हो और सारा का सारा profit तुम ले जा रहे हो कहीं और इसको बंद किया जाए और धीरे धीर हमको ये भी देखने माया है कि जो नए intangible sources हैं लाइट है जिसको आप देख सकते हैं ये एक software की तरह है तो ये सिफ computer programs की तवरा एक country से दूसरे countries में easily transfer किये जा सकते हैं तो इस वजह से इन पे जो tax लगता है इन पे जो earning है उसको control करना regulate करना और मुश्किल होता जा रहा है तो countries इन चीज़ों को कमाती कहीं से हैं book कहीं करती हैं और जिस country में major operations होते हैं वो शायद कुछ भी tax ना पापाता हूँ दोस्तों X को face करने के लिए और कई decades की जो ये लगातार debate चल रही है और हाली में आपने Panama Papers का नाम सुना होगा Cayman Islands का आपने नाम सुना होगा ये जो tax competition है governments का कि foreign investment आप हमारे हैं basically आप industries लगाई है हमारे office खोली है क्योंकि हमारे tax बहुत कम है इस tax competitive हमने इसको कम करने के लिए बंद करने के लिए major milestone है दोस्तों अच्छाए deal कैसे काम करेगी जो global minimum tax rate है 15% का वो सारी multinational firms जिनका global sale कम से कम 868 million हो पर annum उनका कितना भी overseas profit हो मतलब आप चाहे profit बहार कम आते हो फिर भी आपको 15% कम से कम tax देना ही होगा government कहती है कि जो भी आपका local corporate tax है लेकिन मान लीजिए किसी और country में मान लीजिए इंडिया में corporate tax 35% है जिसको कम करके फिर 25% किया जा रहा है लेकिन कोई country जहां पर बोक्टेम आपर सिर्फ 5% ही है government of India कहेगी आप 5% वहां देजिए लेकिन हमें आपको कम से कम 15% देना ही होगा because now we are a part of the global minimum global tax regime similarly जो इसका दूसरा pillar है तो पहला pillar हो गया कि आप कहीं भी हों लेकिन 15% आपको minimum tax देना होगा तो जो tax shifting का जो basically या profit shifting का जो game चला आ रहा था इसको बंद किया जा सकेगा साथी साथ जो 25 largest multinationals है सबसे 25% जिनको access profit earning multinationals कहा जाता है अगर आपका profit आपके revenues के 10% से ज्यादा है तो भी basically आप जहां पे उस revenue को earn करते हैं उसमें आपको 25 आपको 15% tax देना ही होगा मतलब एक तो आपका corporate tax अगर आप कम देते हैं low tax countries में shift करते हैं profit को 15% minimum दूसरा जो 25% access profit multinationals हैं उनको जहां से वो majorly revenue earn करते हैं वहाँ 15% tax देना ही होगा दोस्तों अब आगे इस पूरे process का क्या process होगा कि अब next step होगा कि जो finance ministers हैं G20 या group of 20 economic powers के यह formally endorse करेंगे इस deal को जो basically end of October में scheduled है उसके बाद इसको वापस आके अपने respective countries में law को pass करवाने की direction में यह काम करेंगे दोस्तों US इसमें major initiative कर रहा है in fact जो अभी नई president है US के जो Biden वह भी कोशिश कर रहे हैं कि US Congress के थूरू इस new global tax deal को finalize करवाया जा सके दोस्तों सारे countries की 136 member countries की कोशिश है कि 2022 या 2023 तक हर हाल में यह जो global minimum tax deal है इसको effectively globally basically apply करवाया जा सके ताकि जो countries हैं इन लूपोल्स का अब फायदा ना उठा सके जिन countries में real में operate कर रहे हैं वो उस tax को ले सके ताकि अपने development में अपने social sector में अपनी economy को बढ़ाने के लिए अपने employment generation के लिए उस tax को governments utilize कर सके दोस्तों इसका economic impact क्या होगा तो OECD के हिसाब से 136 countries जो 90% of global economic control करते हैं जो इसके members हैं उनको additionally हर साल roughly 150 billion dollars का tax इससे additional मिलेगा दोस्तों इसके अलावा जो taxing rights हैं 125 billion dollars of profit जो कि shift कर दी जाते थे low tax countries को अब उस shift को करने को इन companies के पास को incentive नहीं रहेगा तो जब वो कहिए Cayman Island में मुझे 15% तो tax देना पड़ेगा चाहे मैं Cayman Island चला जाओं चाहे मैं Panama चला जाओं चाहे मैं आइलेंड चला जाओं वहीं पे उस tax को repatriate करें उसमें एक बड़ा boost up होगा दोस्तों मुझे उम्मीर है दोस्तों आज का यह हमारा lecture on global minimum tax deal आपको पसंद आया होगा stay tuned for a next set of videos until then जहिंद जहमारत